दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि Diwali के दिन Lakshmi जी और Ganesh जी की पूजा क्या होती है? Diwali के दिन तो Lakshmi जी के साथ Vishnu जी की पूजा होनी चाहिए, परंतु हम पूजा Ganesh जी की करते हैं। जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखिए और जानें क्या है इस विषय की पौराणिक कहानी। हमारे पौराणिक मान्यताओं के अनुसार Vighnaharta Ganesh जी को बुद्धि का देवता कहा जाता है और हिंदू धर्म में पूजा और कर्मकांड Ganapati की पूजा के बिना शुरू नहीं होती। ऐसा कहा जाता है कि माता Lakshmi के द्वारा समृद्धि का वरदान प्राप्त होने के बाद व्यक्ति को धन धन संजोए रखने के लिए बुद्ध की आवश्यकता होती है, इसलिए मानव जन भगवान Ganapati की पूजा करते हैं। Lakshmi जी के साथ Ganesh जी की पूजा की परंपरा के संबंध में अनेक दंत कथाएं भी प्रचलित हैं। एक दंत कथा के अनुसार एक राजा ने किसी लकड़हारे को चंदन का एक जंगल पुरस्कार में दे दिया, किंतु उस लकड़हारे में चंदन के गुण एवं महत्व को समझने की बुद्धि नहीं थी। फलस्वरूप उसने चंदन के जंगल को काट काट कर जला डाला और पुनः वह पहले जैसा ही गरीब हो गया। यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि लकड़हारे को धन के रूप में चंदन का जंगल तो प्राप्त हो गया, लेकिन बुद्धि के अभाव में उसने कीमती चंदन की लकड़ी को जला दिया। यह देख राजा समझ गया कि बिना बुद्धि के धन को नहीं रखा जा सकता, अतः तभी से Diwali के दिन बुद्धि के दाता Ganesh जी की भी पूजा Lakshmi जी के साथ होने लगी। तो अंततः धन की स्वामिनी Lakshmi जी को ही प्रधानता मिली है। बिना बुद्धि के धन की प्राप्ति निर्थक है और धन बुद्धि दोनों की प्राप्ति हेतु ही Lakshmi Pujan के साथ Ganesh जी के पूजन का भी विधान है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।